सीमा आई हिंदोस्तान तो अंजू पहुची पाकिस्तान राजस्तान के अंजू बनेगी मुसल्मान पती ने किया चौकाने वाला खुलासा राजस्तान में सीमा हैदर पार्ट टू अपने प्यार को पाने के लिए सीमा पार करना ट्रेंड बनता जा रहा है पाकिस्तान की सीमा हैदर के बाद अब इसी तरह का एक और मामला सामने आया है भारत के अंजू अपने प्यार के लिए पाकिस्तान के खैबर पक्तून खुआ में पहुच गई है दोनों के बीच चार साल पहले सोशल मीडिया के जरिये दोस्ती हुई थी चौतिस साल के अंजू पहले से शादी शुदा है और वो राजस्तान के अलवर जिले में रहती थी बता दे के अंजू मूल रूप से उतर प्रदिश के कलोर गाओं की रहने वाली है और उसका प्रेमी नसरुलाह खैबर पक्तून खुआ का रहने वाला है दोनों चार साल से सोशल मीडिया के जरिये एक दूसरे से बातशीत कर रहे थे लेकिन हाल ही में अंजू एक महीने की विजट वीजा लेकर अपने प्रेमी समिलने पकिस्तान पहुँची है अगले कुछ दिनों में अंजू और मैं अपचारिक तरीके से मंगनी कर लेंगे और फिर 10-12 दिन बाद वो वापस भारत चली जाएगी इसके बाद वो 12 शादी के लिए पकिस्तान आएगी ये मेरा और अंजू का नीजी जीवन है हम नहीं चाहते हैं कि इसमें कोई हस्त छेप करे हम मीडिया से भी दूर रहने की कोशिश कर रहे है ये कहना है पाकिस्तान के खैबर पक्तून हुआ राज्य के जिला दीरबाला के निवासी 29 साल के नसरुलाह का जिनका कुछ साल पहले भारत के उत्तर प्रदेश की एक महिला अंजू से सूशिल मीडिया के जरीए संपर्क हुआ जो समय के साथ प्यार में बदल गया इस संबंध ने इतना गहरा रूप ले लिया कि हाली में अंजू नसरुलाह के साथ अपने रिष्टे को एक नाम देने के लिए पाकिस्तान पहुँच गई इस समय अंजू दौरबाला में नसरुलाह के घर में रह रही है दीरबाला के जीपियो मुहमद मुश्ताक ने अंजू की वहां मौजूरगी की पुष्टी भी की है ये कहानी हाली में पाकिस्तान की एक महिला सीमा हैदर और नौइडा के रहने वाले सचिन मीडा की लव स्टोरी से मिलती जुनती है हाला कि इस पूरे मामले की जानकारी जब अंजू के पती को लगी तो वो दंग रह गए दरसल अंजू के पती को उसके अफेर की कोई जानकारी थी ही नहीं वहीं अंजू के पती ने आगे बताया कि वो विदेश में जाकर नौकरी करना चाहती थी इसलिए 2020 में उसने पास्पूर्ट के लिए अपलाई किया था अता ही नहीं अंजु के पती ने बताया कि उनके दो बच्चे हैं वो दोनों बच्चों को छोड़कर उसे बिना बताये पाकस्तान पहुँच गई है अंजु के पती ने आगे बताया कि वो जैपूर जाने की बात कह रही थी लेकिन लाहुर पहुँचने के बाद उसने वीडियो कॉल किया और बताया कि वो पाकस्तान पहुँच गई है अंजु के पती ने उससे वापस आने की विन्निती की लेकिन अंजु ने अपने पती की एक ना सुनी और पहुँच गई अपने बॉइफरेंट के घर अपने नए रिष्टे को एक नया नाम दे अंजु के इस नए रिष्टे को लेकर आप लोगों की क्या राय है हमें कॉमेंट करके जरूर बताईए